नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel S K agriculture में। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि गेहूं की जब बालियां निकलने लगती हैं उस टाइम पर हमको कौन सी बातों का ध्यान रखना पड़ता है, कौन सी वो गलतियां हैं जो हमें नहीं करनी है, सावधानियां कौन सी रखनी है ताकि हमारी गेहूं की फसल में किसी भी प्रकार का कोई नुकसान ना हो और हमको अच्छा उत्पादन मिले। बहुत ही अच्छी जानकारी आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइए और इस वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। किसान भाइयों, वीडियो में और आगे बढ़ेंगे उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, हमारी जो ये वेराइटी आप देख रहे हो वीडियो में, ये गेहूँ की वेराइटी पूसा तेजस है एच आई सत्यासी उनसाठ, और ये गेहूँ की फसल दो पानी की है और इसमें एक बार बारिश आ गई तो कुल मिला के इसमें तीन पानी हो गई है। मिट्टी जो है बिल्कुल लाल मिट्टी है, हल्की वाली मिट्टी है, कंकड़ पत्थर वाली। तो ये हमारे तेजस गेहूं है। तो किसान भाइयों, हम जो इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि गेहूं की जब बालियां आने लगती हैं उस टाइम पर हमको कौन सी बातों का ध्यान रखना है, कौन सी वो गलतियां हैं जो हमें नहीं करनी है। तो सबसे जो मेन बात है किसान भाइयों, हमको ध्यान देने वाली है वो ये है कि जब गेहूं की बालियां निकलती है ना, तो उसके साथ में गेहूं की जो एक बड़ी पत्ती होती है, जैसे मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं, ये देख रहे हो इस पौधे में अब बहुत ही जल्द जो है बाली आने वाली है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये थोड़ा फूला हुआ हमको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो यहीं से जो है अब गेहूं की बाली बाहर आएगी। तो जब गेहूं की बाली बाहर आती है उससे पहले गेहूं की एक से दो बड़ी पत्तियां बाली के साथ में बाहर आती हैं, जैसा आप इस वीडियो में देख पा रहे हो ये बड़ी वाली पत्तियां हैं। तो हमको कौन सी बात का ध्यान रखना है कि जब गेहूं की बालियां निकल जाए और उसके साथ में ये बड़ी वाली पत्तियां आ जाए तो इनमें किसी भी प्रकार का कोई रोग नहीं आना चाहिए, इसमें कोई पीलापन नहीं आना चाहिए। अगर कीटों का अटैक हो रहा है तो उनको भी जो है हमें स्प्रे कीटनाशक डाल के ख़त्म करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा उसे आप ध्यान से समझिए कि जब गेहूं बड़े हो जाते हैं, उसकी बालियां निकल जाती हैं, तो जब ये नीचे वाली जो ये पत्तियां होती है, छोटी-छोटी पत्तियां, ये जब बालियां नहीं आती हैं तब तक तो हमारी गेहूं की फसल को पोषण देने का काम यही पत्तियां करती हैं। यही पत्तियां पत्ते पौधे के लिए भोजन बनाती हैं। लेकिन जब गेहूं बड़ी हो जाती है, बालियां निकल जाती हैं, उस टाइम पर ये जो बड़ी वाली पत्तियां होती हैं, यही पत्तियां पौधे के लिए सबसे ज़्यादा पोषण का काम करती हैं, भोजन का काम करती हैं, क्योंकि नीचे वाली जो पत्तियां होती हैं उन तक प्रॉपर धूप नहीं पहुंच पाती हैं, हवा नहीं पहुंच पाती हैं और धीरे-धीरे जो है वो पीली पड़ना भी शुरू हो जाती हैं। तो वो फिर पौधे के लिए उतनी ज़रूरी नहीं रहती हैं जितनी ज़रूरी हमारी गेहूं के लिए ये बड़ी वाली पत्तियां होती हैं। तो इसका ध्यान हमको पूरा रखना पड़ेगा। अगर इन पत्तियों पर पीलापन आता है तो बहुत सारे मार्केट में वाटर सोल्यूबल फर्टिलाइज़र आ रहे हैं, जैसे तेरह जीरो पैंतालीस वगैरह, और इनका उपयोग हमें करना पड़ेगा ताकि इनमें पीलापन ना रहे, क्योंकि लगातार मौसम भी ख़राब चल रहा है। इस साल बारिश आ रही है, अभी जनवरी का महीना है, फिर से बारिश आने वाली है छः सात जनवरी को। तो ऐसे में अगर फसल में इन बड़ी वाली पत्तियों पर पीलापन आता है तो जो वाटर सोल्यूबल फर्टिलाइज़र है उनका उपयोग करें। अगर इनमें कोई कीट लगता है, कोई इल्ली का प्रकोप होता है तो कीटनाशक उन दवाओं का प्रयोग करें। लेकिन कुल मिला के आपको ध्यान ये रखना है कि इन पत्तियों पर किसी भी प्रकार का कोई रोग नहीं आना चाहिए, ये बिल्कुल सुरक्षित रहनी चाहिए। अगर ये सुरक्षित रहेगी तो ये पौधे के लिए ज़्यादा भोजन बनाएगी, ज़्यादा पोषण का काम करेगी, जिससे बालियाँ भी अच्छी निकल जाएगी और दाना भराव भी अच्छे से होगा और आपको किसी भी प्रकार का कोई नुकसान नहीं उठाना पड़ेगा। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।